अलो दोस्तों जैसे कि आप जानते होंगे कि दुनिया में साथ अजूबे हैं और यानि seven wonders यह साथ अजूबे हैं लेकिन आपको यह नहीं पता होगा कि साथ अजूबों का नाम क्या है और आखिर वो कहां पर इस्तित पर केसे दिखते हैं तो आज की वीडियो में आपको साथ अजूबे यानि 7100 में से एक अजूबे के बारे में बताने वाले हैं जिसकी खोज जिसकी खोज 1911 में पहली बार की गई उसको देखकर इतिहास कारो और जो हिस्टोरिकल से उनके आगे फटी के फटी रहे हुए कि ऐसा कैसे हो सकता है एक ऐसा शेहर जो 600 साल से भी जादे पुराना है और जो समुदर तल से 8000 क्विट की उचाई पी या नि पहाड़ी की चोटी पे बनाया गाए बीना किसी ओजारों का इस्तमाल करें बीना किसी मशीनों का इस्तमाल करें बीना किसी धादू का इस्तमाल कर झाल झाल ऐसे प्रेश कर्याशी प्रेशा करशिया जाल ठीज कर भूलक्ति अर्षेश के इसे लिए प्राइश में जाल प्रेश में प्रेशी सिए थाख रोडंगी आदेन। क् ouais थो गायस हम आपको इसी वीडियो में यह बताएंगे कि माचु पीचू का नेर्मान गया था? अबिशपढ्यवन को सॉंकरते है आज की इस वीडियो में इसकाल आपको बताया थे किमाचु पीचू कहां पर इस थी थे तो माचू पीचू दश्चिन अमेरिका देश पेरू में सिर एक कोलंबस पूर्यूग इंका सब्वेता से संब्दित एक एथियासिक स्थाले। माचू पीजू का मतलब पुरानी चोटी है दशीन अमेरिका देश में पेरू में मुझू एक कोलंबस पूर यूग इंका सब बेतर से सम्दित एतिहासिक इस्था दे हम आपको बताया देंगे यह समूदर तल से हम आपको बताया देंगे यह समूदर तल से 2430 मीटर यह 8000 कीट की उचाई पर उरम बामबा घाटी जिसमें से उरम बामबा ने दिवेती है माचू पीजू परीफ 8 km में फेला हुआ एक शेयर है जो पहाड की चोड़ी पर मौजूद है यह खुजको से 80 km उत्तर पश्चम की एंडीस की पूर्वी डहलानों पर मौजूद है गाइस हम आपको बता देंगे माचू पीजू की खोच किसने करी थी साल 1911 में अमेरिकी त्यासकर और खोचकरता हिराम बिंगम ने पुर्ण इंक राजधानी की तलाश में इस जगह की याद रखी और एक गाउं वाला जिसका नाम मेरिचोर आर्टेंगा था उन्हें माचू पीजू तक ले गया गैस हम आपको बता थे कि माचू पीजू को बनाने मां आकिर कितना समय लगा था तो माचू पीजू को निर्माण 90 वर्षों में किया गया था जो 1450 1540 के बीच किया गया था ये पेरुवियन इंडीस के चोटी पर इंका लोगों ने बनाया था जो ना तो धातू के अवजार और ना ही पहिये को जानते थे इमारों तो को बिल्कूल अलग अलग करकी तिवारे दे गई थी जिन मेंसे हर एक किरेनाइट पत्त्रों से बनी थी जिनने प्रोपर तरीके से बनाया गया था और गईथ हम आपको यе भी बता थे हैं कि माचु पीचु का निर्माण कीतने लोगों ने किया था तो माचु पीचु का निर्माण जो किया था वह 5,1990 दुवार रखिय गया था ऐसा लगता है कि ये शेहर समराज्जी के लिए एक शेहरी केंदर होने के साथ साथ समराज्जी के लिए महल नुमसमपत्ती भी राये रिसर्चर और इत्यासकारों का मानना है कि शेहर में 300-10000 लोगों का कब्जा था माचू पीचू को इसके निर्माण के लगबग 100 साल बाद छोड़ दिया गया था हम आपको ये चीज़ और बतायते हैं कि माचू पीचू की क्या खासियत थी माचू पीचू दुनिया के सबसे इंपोर्टेंट हिस्टोरिकल स्थलों में से एक माना जाता है ये इका लोगों दुआरा ये इका लोगों के इंजीनिरिंग स्किल्स का नमूना देखने को मिलता है ये स्थल कई सो इमारोतों से बनाए है जिन में मंदिर, महल और घर भी शामिल है माचू पीचू किस चीज से बनाएगा इस हम आपको बताते हैं माचू पीचू गिरेनाइट इस पत्थर से बनाए जो उस पशेत्र में एक ज्यादा डेंसिटी वाली समग रही है कुछ गिरेनाइट परवत श्रकलाओं को इन कड़ो चट्टानों के लिए इनका लोग पत्थर कांसे या तामबे के उजारों को इस्तमाल करते थे जो आम तोर पर प्राकरिदिक फ्रैक्चर लाइनों के साथ पत्थरों से अलग करके तरा शेय करते थे माचू पीचू का आखिर अजूबा क्यों माना जाता है माचू पीचू में फेमस सूरी मंदिर है इनकाज के लिए पहाड़ पवित्र थेल इसलिए इसे विशेश रूप से उचे परवश्यकर पर किस्थित आवास का एक विशेश हर्मी मैं तो माना जाता है यहां तक कि इकाज इस शाही शेहर को प्रामो की उनिवर्स का केंदर भी मानने लगे माचू पीचू चमतकार है गाईद हम आपको बताते है माचू पीचू क्यों चमतकार है और ऐसी क्या चीज़ है गाईद उसमें के वो चमतकार माना जाता है तो दुनिया के लिए इसलिए है क्योंकि शेहर में जाने के लिए कम से कम 3,000 पत्थर की सीवनिये बनी विए सबसे दिल्चस्थ यह पूरा शेहर धातू के उधार और पहिये के बिना बनाया गया था निरमाताओं के शेहर के लिए सिर्फ एक परवे ड्वार बनाया गया था ताकि आकर्मन के वक्त इसकी सुरक्षा करना असान हो लोगों के पास पत्थर काटने की एडवांस टेकनोलोजी थी गाइस हम आपको बताते हैं माचु पीचु में कितने लोग रहते थे कुछ इत्यासकारों का मानना है कि माचु पीचु में 200 से ज्यादा घर बने हुए थे जिसे 1450 इसवी के आसपास बनाया गया था वास्तब में लोगों के अनुसा ये शेहर छोटा था और इसमें केवल 500 से 750 लोग ये रह सकते थे यह फिक रहते थे माचु पीचु को विश्व दरोहर इसतने का बोस्जित या था यानि कि ओषित किया गय था माचु पीचु उण मिनी उसको नाम दूपकर या गया था यह है उनको प्रमुग कुराने पोलंबिया Гाँके हंडरों में से एक है जो अब भी मौझूद है और 7 जोलाइद और 7 को माचू पीचु विश्व के साथ अजुभों में शुमार कर लिया गया हम आपको यह बताते हैं माचू पीचु में आज कोई नहीं रहता है यह विश्व के 7 सब्सक्राइब कर दिये गए हैं माचु पीचु देखने चाहते हैं माचु पीचु का टिकट 3500 प्रतिवेक्तिक है माचु पीचु कब खतम हुआ था माचु पीचु में दो शासको का शासनकाल चला था जिसमें से एक थे पंच कोटे की इंका युपवी जिनका शासनकाल था 1438 से 1471 और दूसरे थे इंका युपवी की यानि टुपेक इंका युपवी की जिनका काल चला था 1472 से 1493 माचु पीचु का नश्ट होने का समय 1550 के 20 माना जाता है जब माचु पीचु को पूरी तरीके स खाली छोड़ दिया गया तो यह आपको बताते हैं कि माचु पीचु पीचु को नश्ट करने का क्या कारण था लभी सब्वीज़ के बास पार निका सम्राजी पूरी तरह से नश्ट हूं गया और माचु पीचु को छोड़ दिया गया इसके बारे में कई सिदान थे जिनम माचू पीचू का निर्मान हमेशा से ही एक रहसी रहा है प्राजीन होने के बाद भी इसकी वास्तुकला और इंजिनिरिंग बेहर शांदार है जिसमें सीडियां प्रेम च्छत और दीवारे शामिल है जिनका निर्मान पहाड के किनारों पर किया गया है ताकि भुलन के खत्र यानि कितने साल में वहां पर कितने लोग रहते थे किस तरीके से वहां पर पाच हजाल लोगों नभे साल के टाइम पीरिड में एक ऐसे शेहर का निर्मान करा जो विश्यों के साथ अजबू में शुमार कर लिया क्यूंकि उसा बनाने के लिए कोई भी धातू या कोई भी दग एक ऐसा अधूद नमूना है जो आज के समय में आज की आधूनिक मशीनों यानि टेकनोलोची के होते हुए भी इतनी उपर यानि समुदर तल्ब से करीब 8000 फिट की उचाई पर ऐसे शेहर को बनाना आज के समय में आज के समय में भी बहुत ही जादे नामुंकिन वाल माचू पीचू आपको माचू पीचू के बारे में फुल A to Z information दे लिए है और हमने आपको पूरी डीटेल में आपको बता दिया है माचू पीचू के बारे में तो आशा करते हैं आपको वीडियो समझ माई होगी आपको सब कुछ जानना को मिल चुका होगा तो सब कुछ ज झाल